हेलो फेंस मैं फरीदा आप देख रहे हैं समाची खबरे हिंदी टीवी नियूज राजस्तान की बढ़ मेर में हत्या का एक ऐसा हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है जहां एक महिला ने अपने जेट का प्राइवेट पार्ट दबा कर उसकी हत्या कर दी बताया जा रहा है कि दोनों पिछले तीन साल लिव इन रिलेशन्शिप में रह रहे थे और उनके बारा बच्चे हैं बीती रात दोनों में कुछ कहा सुनी हुई उसके बाद जेट ने बहु पर हाथ उठा दिया इससे गुसियाई बहु ने जेट का प्राइवेट पार्ट दबा कर खीच दिया जमीन पर गिरते ही उसे अंद्रोनी चोट लगी और जेट की मौत हो गई घटना जीले के सदर थाने छेतर की जोगियों की दहारी इलाके में हुई सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुची और शर्फ को कबजे में ले लिया और पोस्ट मास्टम के लिए भेज दिया मामले की जांश शुरू की पचास वर्षियों माले मार जोगी अपने छोटे भाई की पतनी पवनी के साथ करीब तीन साल से लेव इन रिलेशन्शिप में रह रहा था इस रिश्टे से दोनों को चार बच्चे हुए पुलिस ने आरोपी बहुप पवनी के खिलाफ आईपीसी की धारा 302-323 के तहट मामला दर्च कर चांश शुरू कर दी है क्या आप भी एक पत्रकार हैं या शुरू करना चाहते हैं अपना करियर मीडिया फिर्म है क्या आप में जुनूने समस्याओं को उजागर करने का क्या आप में जजबा है लोगों को न्याय दिनाने का तो आज ही जुडिये देश के तेजी से बढ़ते निउज नेटवर्क राइट टो इंफॉर्मेशन समाची खबरे निउज एजनसी के साथ राइट टो इंफॉर्मेशन समाची खबरे निउज एजनसी एक नैशनल हिंदी चाइनल है हमारे टीम में 100 से जादे रिपोर्टर्स काम कर रहे हैं आप भी जुडिये राइट टो इंफॉर्मेशन समाची खबरे निउज एजनसी के साथ और बनाईए पत्रकार्ता में अपना सफल करियर